नमस्क्रमीत्रों हमारे चैनल के एक नए और फ्रेश एपिसोड वीडियो में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत श्वागत हैं और इसके प्रभाव अतितीब्र है इसका जो असार है 60 सेकंड के भीतर में मिलना शुरू हो जाते हैं यह यंत्रा जहां भी रहता है वहाँ धान वैभाव सूख संपती स्वयम चलकर क्याने लगता है यह यंत्रा शभी प्रकार के मनो कामना की पूर्ती करता है मित्रो इस बीड़ो को एक बर अपने फैदे के लिए पूरा जरू देखना इस यंत्रा को बनाने का तरीका बताऊंगा और यह यंत्रा कौन से घर की हिस्से में रखा जाए जिसे हमारे घर में अनधन के बढ़ोतरी हो हमारे जीवन में परिवर्ता ना इस बीड़ो में पूरी जानकरी विस्तार से बताऊंगा दो मिनट के बीड़ो बनने वाली है यह यंत्रा की अंदर दुनिया के समस्त सक्ति विराजित हैं यह जो यंत्रा देख रहे हैं इसे महा प्रभावसाली यंत्रा कहा जाता पर फ्रेंब बनवाकर करके टांग शक्तनें, दूसरा इसे यंट्रा को आप जो है बना करके इसे चान्दी किताविज में भरकर के पहन सकते हैं। तो आपको मन चाहा न उकरी मन चाहा आपके जो भी दभी हुई इक्ष हैं वा इक्षा पुन्ना होती है। यंत्रा बनाने की बीधी हैं कि आप इसे सर्व प्रत्रम भोज़ पत्र पर बना सकते हैं, दूसरा तेज के पत्ते पर, तीसरा जो है पीपल के पत्ते पर आप इसे बना सकते हैं, इसे बना करके अगर आप पहनते हो, 60 सिकंड की भीतर में आपकी जिवन में चमतकार होना शु तो ये थे छोटी सी जानकारी बड़ो देखने के लिए धन्यवाद नमस्कार